हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ बेसन इस्तेमाल किया है। बेसन मैंने तीन कप लिया है। बेसन को मैंने छान के और इस कप से नाप लिया है ताकि मेज़रमेंट हमारा बराबर रहे। बेसन को अच्छे से छान लें ताकि कोई कीड़े हों या फिर लम्स नहीं पड़ते हैं छानने से। अब मैंने यहाँ घी लिया है, आधा मैंने मेल्ट कर लिया है। अब यहाँ पे घी ऐड करेंगे। अगर आपके पास घी है तो आप घी यूज़ करें, रिफाइंड ऑयल या फिर आप कोई दूसरा ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं यहाँ इसमें ऑयल ऐड करके, घी ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे हम मोयन डालते हैं सेम उसी तरह का प्रोसेस करना है और इसको पूरे बेसन को अच्छे तरह से मिक्स करेंगे। हाथों से अच्छी तरह इस तरह से मिक्स करेंगे ताकि बेसन में अच्छे से मोयन घी हमारा अच्छे से मिक्स हो जाए और कोई लम्स ना पड़े। अब मैं मुट्ठी बांध के दिखाती हूँ, इस तरह का बेसन होना चाहिए। अब इसमें पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, थोड़ा सा दूध ऐड करके और इसको अच्छे से मार लेना है। इसका टाइट डो लगाना है, सॉफ्ट बिल्कुल नहीं करना है, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए और ना ही बहुत टाइट होना चाहिए। अब बस इसको ऐसे हल्का सा थोड़ा दूध और ऐड करेंगे और इसको अच्छा सा आटा गूँथ लेंगे। देखिए मैंने इस तरह का डो बनाया है और देखिए घी इतना परफेक्ट पड़ा है कि घी ऊपर से भी दिख रहा है कि घी अच्छा पड़ा है। अब यहाँ हाथों में थोड़ा सा घी लगा के और इस तरह के मैंने पेड़े बना लिए हाथों से। इस तरह से ऐसे दाबेंगे तो अच्छे तरह से ये बन जाएंगे। पेड़ा जैसा बना लिया है। अब इसको इस तरह से हाथों से दबाएंगे, फ्लैट करेंगे जैसे हम पूड़ी बनाते हैं। मैंने यहाँ ऑयल गरम कर लिया, उसमें थोड़ा सा डो डाल के देखा है, हमारा तेल परफेक्ट गरम हो गया है। अब इस तरह से उंगलियां या हाथ के सहारे से इसको ऐसे दबाएंगे और जैसे पूड़ी बनाते हैं उस तरह का इसको बना लेंगे। अगर आप बेलना चाहते हैं तो आप बेल भी सकते हैं, लेकिन हमें नहीं लगता इसमें बेलने की ज़रूरत पड़ती है। बस इस तरह से आप हल्के हाथों से दबाकर और इसको इस तरह से ऑयल में डाल दें। इसको आपको लो टू मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है। मैंने उसी तरह से दूसरी पूड़ी भी बना ली है। अब ज़रूरी नहीं आप कढ़ाई के पास ही बनाएं, आप ऐसे प्लेट के पास भी बना सकते हैं। इस तरह से मैंने बना के और इसमें डाल दिए। ये हमारे अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। देखिए एक तरफ से अच्छा कलर आ गया है। अब इनको पलट देंगे और मीडियम लो फ्लेम पे ही इनको फ्राई करें, नहीं तो ऊपर से तो क्रिस्पी हो जाएंगी पर अंदर से नहीं पकेंगी। हमें ऊपर से इनका हल्का सा कलर चेंज करना है, लेकिन अंदर से पूरी तरह से इनको अच्छे से सेकना है। देखिए एक पूरी हमारी अच्छे से सिक गई है। अब इनको हम निकाल लेंगे।
एक एक निकालते जाएंगे जो सिक रही है और इसी में ऐड करते जाएंगे। तो ऐसे हमारी एक एक पूड़ी निकालते जाएंगे और एक एक डालते जाएंगे। इसी तरह से इसी प्रोसेस से सारी पूड़ी हमें सेक लेनी है। अब इसमें भी अच्छा सा कलर आ गया है। अब थोड़ी देर बाद इसको भी निकाल लेंगे। इसी तरह से अब इन दो पूरी को निकाल लेंगे। कलर अच्छा सा आ गया है। इसी तरह से मैंने सारी पूड़ी सेक ली है। मैं आपको इनका कलर और टेक्सचर दिखाती हूँ। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। और मैंने यहाँ घी का इस्तेमाल किया था, तो अभी आप देखना कितनी सॉफ्ट बनी है। ऐसे मुट्ठी बंद करते ही ये अच्छे से टूट जाती हैं। अगर आप रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ करेंगे तब भी कोई बात नहीं, लेकिन मोयन आपको अच्छी तरह से डालना है। जैसे ही हल्के हाथों से प्रेस करते हैं अच्छे से टूट जाती है। अब मैंने यहाँ मिक्सी जार लिया है और इनको पूरी तरह से ठंडा कर लिया है। अब मिक्सी जार में इनको अच्छे से इनको पीसेंगे, फाइन इनका दरदरा पेस्ट बनाएंगे। देखिए मैंने जैसे besan k laddu बनाते हैं उसी तरह का एकदम खिला खिला दाना दिख रहा है। बस हमें इसी तरह का चूरा बना लेना है। देखिए मैंने पूरा चूरा बना लिया है। मैं आपको उठा के दिखाती हूँ। देखिए एकदम besan k laddu के फॉर्म में आ गया है। इसी तरह के बेसन का लड्डू का चूरा होना चाहिए। अब मैं वही मिक्सी जार में मैं यहाँ पे मैंने तीन कप बेसन लिया था, मैं तीन कप ही शक्कर ले रही हूँ। अगर आप कम ज़्यादा खाते हैं तो आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इस चीनी को भी फाइन पीस लेंगे। देखिए चीनी हमारी पिसकर रेडी हो गई है। देखिए एकदम परफेक्ट पिसी है। अब इसको उसी चूरे में ऐड करेंगे। सारी चीनी ऐड कर देनी है क्योंकि इससे ना ही बहुत मीठे होंगे और ना ही सीठे होंगे। इसका मेज़रमेंट बिल्कुल परफेक्ट है। अगर आप कम खाते हैं चीनी तो आप थोड़ी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब इनको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, चारों तरफ से अच्छे से मिक्स करेंगे। अब उस जगह पे मैंने थोड़ा घी और ऐड किया है ताकि ये बनने में आसानी रहे और अच्छे से बन जाए। घी ऐड करके फिर से इनको मिक्स करेंगे। देखिए मैंने इस तरह से बांध के देखे हैं, लड्डू हमारे बन रहे हैं। अब यहाँ मैंने इलायची कूट कर डाली है। इलायची का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अगर आप नहीं खाते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। और मैं बांध के दिखा रही हूँ और लड्डू हमारे परफेक्ट बन रहे हैं। ये देखिए कितने अच्छे से लड्डू बन रहे हैं।
ये देखिए, एक laddu हमारा पूरी तरह से बन गया है। मैंने उसी साइज़ के बांधे हैं जिस तरह के मार्केट में laddu मिलते हैं। इसी तरह से मैं दूसरा laddu भी बना रही हूँ। बस आपको ऐसे हाथ में थोड़ा सा मिक्सर लेना है और इनको हाथ से इस तरह से दबाते दबाते आप इनका गोल आकार दे दें और laddu हमारे बहुत अच्छे से परफेक्ट बनकर तैयार हो जाएंगे। ना ज़्यादा मेहनत लगती है और ना ही कुछ, आप घर में एकदम मार्केट जैसे शुद्ध laddu आप घर में बना सकते हैं। मार्केट में चीज़ मिलती है पर शुद्ध नहीं मिलती है। देखिए दूसरा laddu भी बनकर तैयार है। इसी तरह से मैं सारे laddu बना लूँगी। देखिए सारे laddu बनकर तैयार हो गए हैं। तीन कप laddu में लगभग हमारे एक से सवा किलो laddu बनकर तैयार हो गए हैं। ये देखिए कितने परफेक्ट laddu बनकर तैयार है। देखने में भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। यकीन मानिए आपने अगर इस तरह से बना लिए तो आप मार्केट के laddu लेना भूल जाएंगे। अब मैं एक laddu आपको तोड़ कर दिखा रही हूँ। देखिए अंदर से कितने अच्छे बने हैं। ये देखिए एकदम खिला खिला दाना है सारे laddu का। अगर इसमें आप ड्राई फ्रूट्स यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं और नहीं तो आप इसी तरह से भी बना सकते हैं सिंपल, और बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। recipe अच्छी।